हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू आवर यूट्व चैनल कंपडिशन मैथ पॉइंट दोस्तो हम लोगों ने एससी किरन प्रकाशन बुक के बीजगनित चेप्टर को सब्सक्राइब कर देखे थे आज हम लोग इस वीडियो में एक कावन नमर प्रेशन से देखेंगे दोस्तो सब पहले यदि आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले जिससे कि आपको एससी किरन प्रकाशन बुक का सिल्यूशन मिलता रहेगा आप हमें ट्यूटर और इस्टाग्राम दोनों पर फॉलो कर सकते हैं जहां से आप मुझे ट्यू पेज को आवस से लाइक कर ले ताकि वहां से भी आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और मेरा एक और चैनल है मैंने एक और चैनल किरियेट किया है जहां उसको भी आप तो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो देखेंगे आज एक कावन नमर प्रेशन क्या काता है प्रेशन ने कहता है कि बिंदू A 3,-2 बिंदू B 1,4 और बिंदू C-2,X समरेख है तो X का मान बताना है तो समरेख का जो एक फर्मूला होता है होता है A into देखिए छोड़िए इसको डिरेक्ट हम लोग फर्मूला को लिखते हैं तो फर्मूला क्या होता है X1 into Y2 minus Y3 ठीक है पलस X2 into Y3 minus Y1 पलस X3 into Y1 minus Y2 ये क्या होता है समरेख का एक्वेशन X1 क्या होगा X2 क्या होगा X3 क्या होगा देखिए कोरिनेट्स का फर्मूला क्या होगा X1 यहाँ पर X2 यहाँ X3 ठीक है और दूसरा जो होगा Y1, Y2, Y3 ठीक है तो X1 फर्मूला में X1 कितना है 3? Y2 देखन Y3 कितना है X है तो minus का X plus X2 कितना है तो देखिए X2 1 है 1, Y3 कितना है तो X है minus का Y1, Y1 कितना है minus का 1 है तो minus यहाँ put करेंगे तो minus minus plus हो जाएगा 2 पलस X3, X3 कितना है minus का 2 तो यहाँ पर minus plus minus हो जाएगा तो यहाँ पर minus 2 और Y1, Y1 कितना है तो देखिए Y1 minus 2 है और Y2 कितना है plus का 4 है तो यहाँ पर minus का 4 होगा, ओके हो गया अब इसी को हम लोग क्या करेंगे solve, देखिए और बढ़ावर क्या होता है 0 ठीक है, बढ़ावर 0 यहाँ पर करेंगे 3-2 2 मैंस झाइगा तेरा बार में यानि कि X का जो value हो जाएगा क्या हो जाएगा 13 एक नमबर ओकी चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रेशन की ओर 52 बिंदू इतना और बिंदू इतना से गुजरने वाली रेखा कि ढाल minus 1 है तो X का मान बताना है तो इसका एक सूत्र मैं ने लिख वाया था है ढाल के लिए Y2 minus Y1 by X2 minus X1 बरावर क्या होता है M, M क्या होता है ढाल, ढाल का value क्या देराखा है minus का 1 Y2 क्या होगा 5, Y1 क्या होगा minus का 1 तो minus put करेंगे तो minus minus plus 1 बटा में X2 क्या होगा X2 X है तो X और minus का 2 है तो 2 बरावर ढ़ाल कितना है M minus का 1 इसी को कुरोस गुना कीजिएगा तो क्या हो जाएगा 6 को X से गुना करेंगे तो 6 और इधर करेंगे X को 1 से तो minus का X हो minus minus plus 2 2 इधर आएगा तो minus में आएगा यानि कि 6 में से दू जाएगा तो minus का 4 हो जाएगा यानि कि X का value क्या होगा minus का 4 देखिए option में X का value minus का 4 2 नमबर ओके आगे देखिए 53 नमबर प्रेशन क्या गता है प्रेशन है 53 कि बिंदू R 1,B प्रथम मुले पर R1 प्रतिबंद होता है R1 X अक्ष पे minus 4,2 का प्रतिबंब होता है बिंदू R के निर्दसान क्या है यह हमको बताना ठीक है तो minus 4,2 किस क्वारेंट में होगा देखिए यहाँ पे minus 4,2 Y अक्ष जो है positive है positive है इसका मतलब क्या is quadrant में होगा second quadrant में जिसमें Y positive होता है X negative होता है यह X यह X dash यह Y यह Y dash ओके अब हमको क्या कह रहा है कि इसका प्रतिबंब प्रत्थम मुल्ले पर ठीक है R1 R जो है AB प्रत्थम मुल्ले ठीक है तो बिंदू R का निर्दसान का अगर AB प्रत्थम मुल्ले है क्योंकि दोनों positive होता है तो positive जो है 4,2 कहां हो जाएगा 2 number option sorry 3 number option ओके चलिए आगे बढ़ेंगे देखिए 54 प्रत्थम है थिर्बुच PQR के लिए PQR के निर्दसान करमसा 1,2 2,1 माइनस 1 और 0,5 है मुचाई PS का समी करन क्या होगा यह हमको बताना है ठीक है तो देखिए सबसे पहले तो हम लोग इस coordinate को इस चार्ट पे धर्शाएंगे ठीक है क्या कहता है पहला निर्दसान को 1,2 यानि कि X में 1 और Y में 2 यानि कि यहां माल लेते ही तो यह होगा यह होगा ठीक है पॉइंट फिर क्या कहता है यह P होगा यह कौन सा पॉइंट होगा P पॉइंट होगा ओके दूसरा जो कह रहा है कि 2,-1 X में 2 तो यहां माल लेते है माइनस 1 जाना ठीक है तो माइनस में 1 है और माइनस में 1 क्या है य में तो य माइनस 1 कहा होता है नीचे तो नीचे में माल लेते है कि यहां होगा यह P ठीक है यह P और यह P पॉइंट उसके बाद तिसरे है 0,5 0,X में और Y में 5 तो Y में 5 कहा जाएगा माल लेते हैं कि यहां पे तो 2 था तो यहाँ पर माल लते है 5 होगा ठीक है अब इस तीनों को point को आपस में मिलाएंगे इस परकार ठीक है यह तीनों point को मिला दिये ठीक है और इसको अगर हम लोग इस परकार मिलाते हैं तो यह एक तिर्भुच का निर्वान हो रहा है ठीक है अब कहता है कि PS यह P है फिर यह Q हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा R तो H का हमको पुछा है PS का सम्मी करन तो यहाँ पर P30 के सामने में एक line broker देंगे यहाँ पर S माल लेंगे तो यह जो PS से सम्मी करन बताना है तो सम्मी करन बताना है तो सबसे पहले हम लोग को क्या पता करना होगा धाल ठीक है यह जो धाल है QR यह एक लाइन जो है इसको हमको धाल पता करना है धाल क्या होता है M बरावर क्या होता है देखिए M बरावर होता है Y2-Y1 बट्टा X2-X1 ठीक है तो यहां से हम लोग M निकाल सकते हैं धाल ठीक है तो M बरावर Y2 कितना है देखिए इस क्वारेंट का Q कितना है 2,-1 P कितना है 1,2 और यह क्या है 0,5 तो देखिए Y2 कितना है माइनस का 1 और यहां पर कितना है Y1 माइनस का 5 बटा में X2 माइनस X1 X2 देखिए कितना है X2,2 और X1,0 तो 2 में से 0 जाएगा तो 2 ही बचेगा यानिकि माइनस का कितना हो जाएगा 6 बटा दू यानिकि माइनस का 3 तो यह क्या है याप PS की ढाला गया अब हमको पता है equation के लिए M1 into M2 बरावर क्या होता है माइनस 1 M1 into M2 क्या होता है मैंने सुरू में भी बताया था आपको यहाँ पर M1 और M2 का हम लोग एक value पूट कर लेंगे तो आपको रेखा हमको बताना है इसका रेखा ठीक है तो रेखा का समीकरन क्या होता है Y1, Y-Y1 ठीक है और M X-X1 यही होता है समीकरन अब देखिए Y की बात कर रहे है तो Y नहीं पता है तो Y यह रहेगा मैनेस Y1 कितना हो जाएगा 2 यहाँ पर देखिए Y1 कितना है 2 इस दोनों का समीकरन हम लोग निकाल लेगे तो 2 बराबर M M यहाँ से निकल जाएगा ठीक है तो M का फेल्यू हम लोग क्या लिख सकते है दखिए यहाँ से जो M आया है यह M ठीक है यहाँ पर हम लोग किसी भी इक्वेशन में पुट कर लेंगे तो M हम को निकल जाएगा ठीक है इसका ढाली यह पता जल जाएगा ठीक है तो M यहाँ पर पुट करेंगे मैनेस का 3 तो बटा में आजाएगा मैनेस का 3 मैनेस मैनेस कर जाएगा यानि कि 1Y 3 इन्टू में X मैनेस X1 X1 कितना है तो 1 है तो 1 क्रोस गुना कर लिए 3 को Y से 3Y मैनेस 6 बरावर X मैनेस 1 अब X को इस साइड ही राते हैं मैनेस 3Y और यह 1 है इधर आएगा तो 6 में सेख जाएगा तो मैनेस का 5 यानि कि equation क्या होगा X मैनेस 3Y मैनेस बरावर मैनेस 5 X मैनेस 3Y बरावर मैनेस का 5 3 नमबर ओके चलिए आगे बढ़ेंगे देखिए 55 बिंदू इतना और इतना से गुजरने वाली रेखा के ढाल मैनेस 3,3 बरावर 10 से तो X का मैन बताना है तो M बरावर क्या होता है Y2 मैनेस Y1 बरावर X2 मैनेस X1 M क्या होता है ढाल आपको दे राखा है मैनेस 3,Y10 बरावर Y2 कितने है तो 1 मैनेस का Y1 कितने है मैनेस का 2 तो मैनेस 2 मैनेस का 1 तो पलस का सॉरी यहाँ पे मैनेस मैनेस पलस हो जाएगा तो 2 हो जाएगा X2 कितना है X2 X है और Y2 कितना है साथ है तो मैनेस का 7 2, 1, 3, 3 गुनाय में 10 करेंगे तो 30 हो जाएगा मैनेस का 3x मैनेस को इस से तो मैं 7 21 बरावर 10 तियाई 30 यानि के 3x बरावर कितना निकल कराएगा 21 उदर जाएगा तो 9 मैनेस इधर दे देंग 33 जाने x का विड़ क्या हो जाएगा मैनेस का 3 4 नमबर ओके आगे देखिए 56 मैनेस 3 227 के ढाल के साथ बिंदू 5, मैनेस 2 से होकर गुजरने वाली रेखा का समिकरन बताना है तो हमको क्या होता है फर्मूला y मैनेस y1 बरावर m इन्टू में x मैनेस x1 यही होता है ठीक है y क्या होगा y नहीं पता है तो y यह रहेगा y1 कितना है तो मैनेस 2 यहाँ पूट करेंगे तो मैनेस मैनेस हो जाएगा पलस 2 बरावर m, m क्या है ढाल जो दे रखा है मैनेस 3 y 7 इन्टू में x तो x से रहेगा मैनेस में x1 कितना है 5 तो 5 क्रोस गुना कर लिजिए 7 को xy से तो 7y पलस 7 दूना 14 3 को x से तो मैंनेस 3x मैंनेस मैंनेस पलस 5 दी आई 15 7y 3 इधर आएगा तो 3x पलस 7y 14 उदर जाएगा तो पलस का 1 बचेगा यानि कि 3x पलस 7y बड़ावर 1 तीन नमबर ओके चलिए आगे बढ़ेंगे दिखिए 57 नमबर प्रेश्ट मुल्ले बिंदू से गुजरने वाली रेखा 3x मैंनेस 2y बड़ावर 6 रेखा को बिंदू m पर लंबत कारती है m का मान गयात करना है लंबत मतलब क्या परपेंडिकुलर अगर परपेंडिकुलर है ते m1 into m2 बड़ावर क्या होगा माइनस का 1 होगा सबसे पहले हमको क्या निकालना है m तो m क्या होता है माइनस का ay b m क्या होता है माइनस का ay b तो m अगर निकालने की बात करेंगे तो माइनस का ay b तो a कितना है तो 3 है अब आई में B कितना है 2 है तो 2 हो ठीक है यानि कि M का value क्या हो जाएगा अब यहाँ पर किसी के भी जगा पर एक value put करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए यहाँ से M1 M2 अगर निकालना होगा M2 ही मान के चलते हैं तो minus 1 और यह minus 3 by 2 है तो 3 out 2 कहां चला जाएगा उपर चलाएगा ठीक है minus का 2 by 3 कहां चला जाएगा और देखिए यहाँ पर equation में आपको यहाँ पर minus लगा होगा तो यहाँ पर भी minus लगा ना होगा minus minus यह plus हो जाएगा ठीक है 3 by 2 2 उपर चला गया ठीक है sorry यह minus में रहेगा यह तो plus हो गया था तो m2 का value क्या हो जाएगा 2 by 3 तो आपको जब इतना तक निकाल लिए है तो आपको एक और equation याद आ रहा होगा y बरावर mx ठीक है y बरावर mx अब plus होता है c तो c यहाँ पर नहीं लेंगे c इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि यह मुले बिंदू से है y क्या कर देगा 0 कर देगा तो y बरावर क्या हो गया mx m यह वाला ठीक है sorry यहाँ पर minus था तो minus minus का 2 by 3 into में x y बरावर क्या हो जाएगा minus का 2 by 3 into में x अब इसी का equation का put करके हम लोग इसी equation में जो equation हमको दे रखा 3x minus 2y बरावर 6 इसमें put करके x और y का value find कर सकते हैं ठीक है 3 into में x है तो x से रहने देते है minus का 2 into y का value कितना है minus का 2 by 3 into में x बरावर 6 तो यहाँ से एक वो x का value निकल जाएगा देखिए minus minus यह प्लस हो जाएगा 3 तिया 9x प्लस में 4x बरावर 3 बरावर 6 यहाँ कि यहाँ प्लस प्लस बरावर कितना जाएगा 6 Comp. 8 तो देखिए equation में sorry option में 8imp. 13 किसका है तो इसका भी 18 Cass. 13 है तो आमको y भी अभी निकलन रहे होगा ठीक है तो y निकल लेंगे ठीक है तो अगर यहां से x निकाल लेंगे तो देखे इसी चीज़ को अगर हम लोग इस परकार भी लिख सकते हैं x बराबर 3y by 2 मैनेस का 3y by 2 x बराबर क्या लिख सकते हैं मैनेस का 3y by 2 अब हमको y निकालना है ठीक है तो दूसरे एक्वेशन 3 है 3 into x का वेलू क्या लिखेंगे मैनेस 3y by 2 अब मैनेस का क्या था 2 into y बराबर 6 देखें 3 3 9 हो जाएगा मैनेस का 9 और 2 दूना 4 मैनेस का 4y बराबर 6 दूना 12 होगा ठीक है 9 4 कितना होता है मैनेस का 13y बराबर 12 y बढ़ावर कितना जाएगा minus का 12 बट्टा 13 यानि कि y का value कितना जाएगा minus का 12 बट्टा 13 तो 18 बट्टा 13 minus का 12 बट्टा 13 जो की दो ही number option है ओके तो समझ में आया होगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रेशन में देखिए 58 प्रेशन करता है कि x बढ़ावर minus 2 में बिंदू 3, minus 3,1 का प्रतिवीम क्या होगा x बढ़ावर minus 2 का मतलिब क्या है कि ये midpoint है 2 बिंदू का midpoint है और x में 2 है तो y में कितना है 0 है y में क्या है 0 है तो यानि कि y में 0 है तो इसका मतलिब का भी यूज कर सकते है ठीक है और वो क्या होता है फर्मूला देखे होता है X यह जो X है देखे हम फर्मूला ऐसे बना रहे है X1 इसको कर सकते X1 पलस X आप बटा में 2 मतलब की 2 बिंदू की 2 बिंदू का मतलब की सम जो होगा वो आप बरावर में जो X का वैल्यू दे रखाओ वो माइनस का 2 ठीक है तो यहां से आप X निकाल सकते हैं यह वाला X1 इसको मान सकते हैं माइनस का 3 पलस X बरावर माइनस का 2 तो यह minus minus यह 4 हो जाएगा यह cross हूँना हो हो ड 250 कितना हो जाएगा minus 3 दधर जाएगा माइनेस का 1 यानि कि x का coordinate होगा क्या होगा minus का 1,1 तो दिखी 1,1 minus का कहा है एक number option अगर मैं इसकी बात करू ताब डारेक्ट इसको lightweight है तो दोनों का sum होना चाहिए, यानि कि एक point यहाँ पर आपको दे रखा है, देखें, दूसरा point यहाँ है, यहाँ पर mid point जो x वरावर minus का 2 दे रखा है, तो एक point आपको दे रखा है, minus 3,1, तो दूसरा point भी होगा, कुछ ना कुछ, x1 ने होगा, ठीक, y, sorry, 1 ने होगा, लेकिन x कुछ होगा, तो इस दोनों का sum जो होगा, minus का 2 देगा, तो यहाँ पर कितना डाले, तो minus का 1 डालेंगे, तो minus 1 और minus 3, देखें, minus 1, अब minus 3 और divide by क्या होता है, दो बीक दुग की बीच की दुरी, बट्टा में 2, x1 into x2 by 2, अब देखें, minus 1 और minus 2, 1, 3 कितना जागा, minus का 4 by 2, 2 से 2 बार में, यानि कि minus का 2, तो x का भी लिए जाएगा, minus का 2, तो इस पर कार भी आप सोच सकते हैं, ठीक है, चलिए, आगे लेंगे, 59, प्रेशन है, तिरभुज ABC के केंदरक के निर्दसांग 2, 2 है, 6, C के निर्दसांग क्या है, यदि A और B के निर्दसांग रमसा 7, minus 1 और 1, 2 है, तो ठीक है, देखें, इस पर कार का एक तिरभुज है, ठीक है, C का आपको निर्दसांग पुछा है नहीं पता है, तो X, Y मान लेंगे, यह C है, यहाँ पर A है, A का निर्दसांग कितना दे रखा है, 7, minus 1 और यहाँ पर B है, इसका निर्दसांग दे रखा है, 1, 2 और इसको एक केंदरक भी यहाँ पर दे रखा है, केंदरक जो दे रखा है, इसको A, B, यहाँ पर D, तो यह E, ठीक है, और य यह पता है कि यह जो लंबात है यह लंब जो है डाला गया है तो इसको किस रेशियो में डिवाइट करता है एक रेशियो दो में यह एक होगा तो यह दो होगा यहां से यहां तक क्या दो होगा तो यह एक होगा इतना तक तो पता है ओके अब हमको अगर डी पॉइंट निकाल तो 7 और 8 बट्टा दू यानि कि 4 फिर y1 माइनस 1 प्लस 2 तो माइनस 2 में से एक जाए तो 1 बट्टा दू यानि कि d point कितना निकल कराएगा 4, minus का 1 by 2 ठीक है अब हमको point निकालना है तो हमको पता है ठीक है कि इसको और इसको हम लोगों को निकालना है ठीक है तो x फर्मूला होत 2 into x1 बट्टा m पलस n ठीक है sorry m पलस m2 m1 पलस m2 कर लेते m1 पलस m2 लिए तो m1 पलस m2 ठीक है इससे क्या निकलेगा x निकल जाएगा आप देखिए x कैसे निकलेगा x का quad देखिए यहाँ पे आपको देखिए एक देरा का निर्दशांग की है जो केंदरा का 2 यानि कि यह होगा x1 ठीक है यह होगा x1 देखिए यह x2 होगा तो यह x1 होगा ठीक है तो यह x2 यह x1 और x क्या होगा बीच वाला मीट पॉइंट तो यहाँ पर क्या x का भी ले 2 तो 2 बरावर m1 अगर मान के चलते हैं 2 यह m1 क्या हो जाएगा 2 into x1 x1 sorry x2 कितना है तो x2 दे m2 1 into x1 नहीं पता है तो x से रहेगा x1 नहीं पता है तो x1 नहीं पता है तो x से रहेगा ठीक है बट्टा में m plus 1 2 और 1 3 3 2 6 हो जाएगा तो यहां से x का value निकलेगा 3 2 6 और 4 2 8 यानि कि x बरावर कितना हो जाएगा 6 minus 8 6 में 6 जाएगा तो minus का 2 यानि कि एगो क्वाडिनेट निकल गए x ठीक है अब y निकालेंगे तो y बरावर क्या होता है सेम फर्मूला होगा m1 y2 plus m2 y1 बट्टा में m plus n sorry m1 plus m2 ठीक है m का value फिर यहां पर देखेंगे तो 2 ही रहेगा बरावर m1 कितना लिए है 2 into y2 कितना है तो y2 देखी कितना है 1 y2 sorry यहां पर plus में होगा 1 y2 ठी जाया तो 1 बच्चेगा पलस m2 m2 कितना है one into y1 y1 कितना है y यह है तो y बट्टा में 3 है तो 3 यानि कि y बरावर कितना जागा 3 दू ना 6 आ माइनेस में 2 एकम 2 यानि कि 2 हटेगा तो 6 में से 2 जाए तो कितना बच्चेगा 4 कहीं पर मिष्टेगे तो y बरावर कितना आ गया 4 यानि कि x का value minus 2, y का value minus 4, देखें, 4 तो कहीं हैं, नहीं 5 है, तो कहींने कहीं mistake हुआ है, यहाँ पे फिर से हम लोग put करते हैं, देखें, y का value डाले थे, 2 into 1y2, 2 से 2 कर जाता, तो बसता क्या 1 बसता है, यहाँ पे सिर्फ 3, ठीक है, देखें, 1y2 है, तो 2 डालते हैं, तो 2 से 2 कर जाता, 3 दूना 6 में से 1 जाएगा, तो कितना बचेगा, 5 ही बचेगा, यानि कि minus 2, 5 हो जाएगा, c का coordinate, ठीक है, minus 2, 5 एक number option, चलिए, आगे बढ़ेंगे, 60, प्रश्ण है, यह x minus 4y, y बढ़ावर minus का 6, अड़ाल जो है, m बढ़ावर दे रखा, minus का 2y 3, तो हमको फर्मूला पता है, y बढ़ावर क्या होता है, mx plus c, इसको इसी term पे इसको बनाएंगे, ठीक है, इस term पे, तो y को एक side में ले जाते है, तो यह क्या हो जाएगा, 4y, ठीक है, इसको इधर लिया है, इसको इधर लाएंगे, तो a x plus का 6 हो जाएगा, 6 क्या हो जाएगा, c जो है, constant 100, ठीक है, x तो x हही है, a, a यहाँ पे क्या है, m है, हमको a का मान बताना है कि क्या होगा, ठीक है, अगर इस 4 को हटाएंगे, तो यह 4 यहाँ से हट कर क्या हो जाएगा, a x y 4 plus 6 y 4, ठीक है, आप देखिए, हमको क्या compare करना है, क्या करना है, compare, हमको a का मान बताना है, ठीक है, तो अब यहाँ पे इस सब को हटा दे, यहाँ पे देखिए, a x y 4, बरावर, यहाँ पे क्या हो जाएगा, a के जगा पे क्या होता है, m, m का value कितना है, माइनेस का 3 y 2, ठीक है, क्या हो जाएगा, माइनेस का 3 y 2, यानिकी, जैसे कि देखिए, यहाँ पे compare करेंगे, तो m x, तो यहाँ पे x आगत लगाना चाहते तो लगा देगे, तो x से x neglect हो जाएगा, यानिकी, क्या हो जाएगा, a y 4, बरावर, माइनेस का 3 y 2, 2 से 2, यानिकी, a बरावर, कितना हो जाएगा, माइनेस का 6, compare करना है, ठीक है, और कुछ नहीं, देख लिए जो option में, माइनेस का 6, 3 number, ओके, आगे, 61, देखिए, क्या काता है, प्रश्न है, कि x बरावर, माइनेस 1, बिंदू, 5, माइनेस 2, का प्रतिविम, क्या होगा, अब देखिए, y, x में, माइनेस 1 है, तो y में कुछ changing नहीं होगा, y जो है, सो ही रहेगा, ठीक है, यानि कि यहाँ पर 5, माइनेस 2 है, तो यहाँ भी आपको 5, x के ज़िए पर कुछ होगा, y जास का तस रहेगा, माइनेस 2 ही रहेगा, और यहाँ पर midpoint है, x का value दे रहा है, माइनेस का 1, और y 0 होगा, ठीक है, y 0 लेना है, ठीक है, अब देखिए, x का value क्या ले, कि यहाँ पर दोनों को जोड़ने के, और 2 से भाग करने पर, माइनेस 1 हमको प्राप्ट हो जाए, ठीक है, तो आप क्या ले सकते हैं, यहाँ पर देखिए, option के recording अगर लेते हैं, तो 7, 7 में, अगर यहाँ पर लेते हैं, minus का 7 में से 5 जाएगा, तो minus का 2, बटा 2, 2 में से 2 जाएगा, यानि कि option number 1 ही हो जाएगा, आपका right answer, 7, minus का 2, ठीक है, कैसे, तो देखिए, इस दोनों को क्या होते है, इस दोनों को जोर कर, midpoint निकालने का formula क्या होता है, x वरावर, क्या होता है, x1 plus x2 divided by 2, x1 कितना है 5, और x2 कितना है, minus का 7, divide by 2, 5 में से 7 जाएगा, तो minus 2 by 2, 2 से 2 कटेगा, तो क्या होचेगा, minus का 1, और यही minus का 1 सम को दे राखात, ठीक है, तो क्या होजाएगा coordinate, minus का 7, minus का 2, ओके, आगे, देखिए, 62 number, बिंदू A रेखा खंड, BC को 4 और 1 के अनुपात में, देखिए, इस परकार एक रेखा खंड है, जिसको 4 और 1 के अनुपात में, ठीक है, यह B और C है, अब कहता है कि B के निर्दसांग 6,1 है, और C का निर्दसांग 7,2,6 है, तो A बिंदू का निर्दसांग क्या होगा, यहां पर A माल लिया गया है, ठीक है, यह जो बिंदू है, इसका निर्दसांग हमको पूछा गया है, तो X,Y कर लेते, ठीक है, तो आपको अब इस परकार लिखना है, देखिए, M1 का वेलू क्या हो जाएगा, 4, और M2 का वेलू क्या हो जाएगा, 1, आब X निकालना है, तो X वरा वर क्या होता है, M1, X2, पलस M2, X1, बटा M1, M1 पलस M2, यही होता है, और इसी परकार Y भी होता है, क्या होता है, M1, Y2, पलस M2 X उस्वारी Y1 बट्टा में M1 पलस M2 ठीक है अब निकालना है तो आप आप आशानी से निकाल सकते हैं देखिए X बरावर M1 कितना है तो M1 देखिए कितना है 4 M2 में X2 X2 को साथ बट्टा दू पलस M2 M2 1 M2 में X1 कितना है 6 तो 6 ये बला पॉइंट X1 6 आप बट्टा में M1 1 4 और 1 5 2 से 2 बार में कर जाएगा यानि कि X का वेलू कितना हो जाएगा 7 2 4 6 1 4 4 4 6 20 बट्टा 5 ठीक है 5 से कर देजे 5 यानि कि X का वेलू कितना हो गया 4 अगर Y की बात करें तो Y बरावर क्या हो जाएगा M1 कितना था M1 4 इन्टू में Y2 कितना है 6 पलस M2 कितना है 1 इन्टू में Y1 कितना है 1 बट्टा में 5 तो Y बरावर कितना हो जाएगा 6 4 24 और 1 25 बट्टा 5 25 यानि कि Y का वेलू कितना हो गया 5 यानि कि X, Y जो निकला गो कितना निकला 4,5 देखिए option में 4,5 दो नमबर ओके आगे 63 5,-1 और 4,-4 बिंदू के मद्धे से गुजरने वाली रेखा के समानतर रेखा के ढ़लान क्या होगी ये हमको बताना है ठीक है बिंदू के मद्धे से गुजरने वाली रेखा का ढ़लान बताना है तो M बरावर क्या होता है y2-y1 बटा में x2-x1 y2 कितना देरखा है – 4 तो – – 1 हो जाएगा बटा में x2 x2 – 4 अब – 5 चार में से 1 जा जाएगा तो – 3 – 1 – से – 3 एंदे के ढ़लान क्या होगा सिधा positive 3 3 नमबर ओके आगे देखिए 64 X अक्ष पर बिंदू 64 X अक्ष पर बिंदू minus 0,5,6 का प्रतिवी में क्या होगा ठीक है X अक्ष पर अब देखिए minus में है 0,5 तो minus इसमें आएगा ठीक है अगर minus की बात करें तो यहाँ पर 0,5 ठीक है और plus का 6 अगर y में plus का 6 है तो उपर में जाएगा यानि कि यह point आएगा ठीक है अब कहता क्या है कि इसका प्रतिवी में क्या होगा ठीक है यह जितना यह distance होगा वही distance जो होगा नीचे आएगा ठीक है इतना ही distance नीचे आएगा ठीक है तो यहाँ भी यह जो बिंदू है minus का 0.5,6 है तो यह जो third quadrant में आएगा तो यह क्या होगा दोनों minus से में रहेगा यानि कि यह minus का 6 भी रहेगा यानि कि दोनों क्या हो जाएगा minus में हो जाएगा minus का point यह 4 number option ठीक है minus का 0.5 और minus का 6 ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे 65 प्रेशन है कि S इतना और U इतना के बिंदू को जोड़ने वाली रेखा खंड को बिंदू T X,0 की सनुपात में विभाजित करेगी यहाँ और यहाँ के बीच में कोई बिंदू T है जहाँ पे X,0 है और यहाँ पे आपको माइनेस का च्यार कॉमा माइनेस का एक जिसको किस अनुपात में विभाजित करेगी तो N अनुपात N में विभाजित करती है ठीक है हमको इसी का अनुपात बताना है ठीक है तो हम लोग 0 वाला क्वाडिनेट लेकर चलेंगे 0 वाला तो फर्मूला क्या होता है कि formula होता है basically x वराबर होता है m1 x2 plus m2 x1 बट्टा m1 plus m2 यहाँ पर m1 और m2 ही लिख लेते हैं ठीक है formula के according फिर y निकालने के लिए क्या होता है m1 y2 plus m2 y1 बट्टा में m1 plus m2 हम इस वाले में put करेंगे क्योंकि y क्या है 0 है तो y के जगा पे क्या लेना है 0 बडाबर m1 m1 तो m1 ठीक है m1 के जगा पे क्या रहेगा m1 ही ठीक है अगर हम लोग m1 को m ही रहने देते हैं और y1 कितना है देकर y2 कितना है तो गुना में 4 करेंगे तो यहां 4 हो जाएगा ओके और फिर क्या करेंगे तो यह 0 हो जाएगा यानिकि 4 m1 बडाबर यह m2 को 1 से गुना करेंगे तो माइनस में m2 तो बडाबर उधर आएगा तो m2 हो जाएगा ठीक है यानिकि m1 का भेलू होगा जो M2 का कॉफिसेंट होगा 1 या दिकि M2 का भेल होगा जो M1 का कॉफिसेंट होगा 4 यान कि किस रेशियो में डिवाइट करेगा एक रेशियो 4 में तो देखिए एक रेशियो 4 कहां है answer एक number option ओके तो समझ गए होंगे प्रश्न को चलिए आगे बढ़ेंगे आगे नहीं बढ़ेंगे वीडियो को यही समाप्त करेंगे ठीक है और आगे का जो भी प्रश्न बच्चा हम लोग next वीडियो में देखेंगे तो मित्ते हैं next वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद जै हिंद जै भारत बंदे मातर